साई की बात। बच्चे, मैं सब कुछ तुम्हारे पक्ष में कर रहा हूँ मेरे बच्चे, सब कुछ। और तुम्हें क्या लगता है, क्या तुम्हारा बाबा, तुम्हारा साईं तुम पर ध्यान नहीं देता? हाँ, ऐसा सोचते हो अपने बाबा के बारे में? मैं ध्यान दे रहा हूँ तुम्हारे ऊपर, तुम्हारे जीवन के ऊपर मेरे बच्चे। तुम्हारे जीवन पर ही मैं काम कर रहा हूँ मेरे बच्चे। क्यों व्यर्थ की चिंता कर रहे हो? किसी भी चीज़ की चिंता मत करो, जो भी आवश्यक है ना वो मैं तुम्हारे ज़िंदगी में करूँगा मेरे बच्चे। तुम बिल्कुल परेशान मत हो। और मैं तुम्हारे लिए बहुत बड़ी योजना बना रहा हूँ मेरे बच्चे, बहुत बड़ी योजना। तुम चिंता मत करो। और वो योजना जब सफल होगी ना तो दुनिया देखेगी मेरे बच्चे, बिल्कुल देखेगी। और सुनो, तुम्हारे घर में कोई अचानक से बहुत बीमार हो गया है तो सुनो, घबराना मत, परेशान मत होना, वो जल्द ही ठीक हो जाएगा मेरे बच्चे। तुम बस उदी देना उन्हें या उदी माथे पर लगाना, वो जल्द से जल्द ठीक हो जाएंगे मेरे बच्चे। तुम बिल्कुल चिंता मत करना। और सुनो, जो तुम्हारे घर में जश्न है, जो कार्यक्रम है ना मेरे बच्चे, उसमें मैं शामिल ज़रूर ज़रूर रहूँगा मेरे बच्चे। तुमने मुझे आमंत्रित किया है तो वहाँ तो मेरा आना बनता है ना मेरे बच्चे। वहाँ पर मैं उपस्थित रहूँगा, ज़रूर रहूँगा और तुमसे प्रसाद लेकर भी जाऊँगा मेरे बच्चे। तुम्हारा बाबा, तुम्हारा साईं ज़रूर आएगा और तुम्हें ढेर सारा आशीर्वाद भी दूंगा। आऊँगा, ज़रूर आऊँगा मेरे बच्चे। तुम ना सिर्फ मेरे बच्चे मेरा नाम जाप करो। मेरा नाम जाप करोगे ना तो देखना कि कैसे सब कुछ तुम्हारे जीवन में सुलझता चला जाएगा। और सुनो, जब तुम बाहर गए थे और वहाँ तुम्हें किसी वाहन की ज़रूरत पड़ी थी, तुम अकेले थे, सुनसान रास्ते पर थे और तुमने मुझे आवाज़ लगाई और मैं आया ना। मैं आता हूँ मेरे बच्चे, मैं ज़रूर ज़रूर आता हूँ। अपने बच्चे के बुलाने पर ना तुम्हारा बाबा ज़रूर आता है मेरे बच्चे। मत हुआ करो परेशान, तुम अकेले कहीं भी नहीं हो, कहीं भी नहीं यानी कि कहीं भी नहीं। तुम अगर किसी भी दुनिया के कोने में खड़े होकर मुझे आवाज़ लगाओगे ना, सिर्फ एक बार कह दोगे साईं, सिर्फ दिल से पुकार दो, सिर्फ एक बार साईं कह दो, एक बार बाबा को दिल से बुलाओ, मैं आऊँगा। मैं तत्पर रहता हूँ अपने बच्चों के लिए। अगर मेरे बच्चे मुझसे कह देते हैं ना साईं, साईं एक बार आ जाओ, मुझे आपकी ज़रूरत है, मैं चाहे कहीं भी हूँ, दुनिया के किसी भी कोने में हूँ ना, मैं अपने बच्चों के लिए तत्पर रहता हूँ, भागा हुआ आता हूँ मेरे बच्चे, मैं आता हूँ। और सुनो, जब तुम कल मेरे मंदिर आए थे ना, और कल जो तुम मुझसे बातें कर कर गए हो, जो भी तुमने मुझसे कहा है ना, जो कुछ तुम्हारी इच्छाएं, तुम्हारे मन की बातें, तुम्हारा रोना, सब कुछ मैंने देखा मेरे बच्चे, और मुझे वो सब कुछ स्वीकार है जो भी तुमने मुझसे कहा ना, वो सब कुछ मेरे बच्चे मैंने बहुत ध्यान से सुना और तुमने भी बहुत आराम से बैठकर मेरे पास आकर अपनी सारी बातें दिल की कहीं, जो तुम किसी के भी आगे नहीं कहते, किसी के भी सामने नहीं कहते हो ना, वो सारी बातें तुमने मेरे आगे कही। अपने बाबा को अपना समझते हो, अपना मानते हो और तुम्हारा ये भरोसा है कि अगर मैं अपने बाबा से कहूँगा ना तो वो सुनेंगे और उस पर काम भी करेंगे और तुम्हें उसका फल भी देखने को मिलेगा। यही चाहते हो ना और यही तुम्हारा मन है ना कि बाबा मेरी सारी बातें सुने, उन्हें स्वीकार करें। क्योंकि तुम जिस जिस दरबार में गए हो, जहाँ भी गए हो ना, तुमने हमेशा मेरे ही रूप में वहाँ दर्शन किए, क्योंकि तुम मुझसे इतना प्यार करते हो ना कि तुम बस अपने बाबा से कभी अलग नहीं होना चाहते। तो अरे पगले, मैं तुझसे कब अलग हुआ बता? मैं तो हमेशा से तेरे पास था, तेरे पास हूँ और तेरे ही पास रहूँगा, तो चिंता मत किया कर। और सुन, बारिश का ये मौसम जो है ना मेरे बच्चे, तुझे बहुत परेशान कर रहा है, मैं जानता हूँ। तेरे बहुत सारे काम ऐसे हैं जो बिगड़ रहे हैं, लेकिन तू चिंता मत कर, ये सारे काम धीरे धीरे करने की कोशिश कर, हो जाएंगे, सब कुछ हो जाएगा। तुझे लग रहा है कि सब कुछ बिगड़ रहा है, बिगड़ कुछ नहीं रहा मेरे बच्चे, बस ये है कि मैं तुझे कुछ आराम दे रहा हूँ। आराम की भी ज़रूरत है ना मेरे बच्चे, आराम भी बहुत ज़रूरी है। तो इस मौसम का भी लाभ उठाओ ना। हर चीज़ से चिढ़ा नहीं करते मेरे बच्चे, हर चीज़ में कुछ ना कुछ अच्छा ढूंढते हैं, सकारात्मक ढूंढते हैं। कुछ अच्छा देखो ना इसमें। अगर बाहर नहीं जा पा रहे हो तो घर में रहकर भी कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें करो जो तुम घर बैठकर नहीं कर पा रहे थे। काफ़ी दिनों से तुम्हारे कुछ घर में काम थे जो तुम नहीं कर पा रहे थे, तो तुम वो कर सकते हो। कुछ भी अच्छा सा करने की कोशिश करो, तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा मेरे बच्चे। कुछ नया करो, जो तुम्हारे शौक़ है वो करो, कुछ ना कुछ करो जिससे तुम्हारा मन अच्छा रहेगा। और सुनो, सबसे पहले अपने घर में एक कैलेंडर लगाओ जिससे कि तुम चीज़ें देख सको मेरे बच्चे। तुम जानते हो ना, एकादशी वाले दिन चावल नहीं खाते हैं, जानते हो ना? फिर क्यों खा जाते हो? गलती से भी क्यों बन जाते हैं वो? हाँ, चीज़ों पर ध्यान दिया करो मेरे बच्चे। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, तुम्हारे घर में बहुत बर्बादी करते हैं मेरे बच्चे, ध्यान रखा करो। और सुनो, सर्वोत्तम रखना है तो अपनी इज्जत को रखो। सबसे पहले तुम्हारी इज्जत होनी चाहिए मेरे बच्चे। अगर तुम किसी को मान सम्मान देते हो ना, तो सामने वाले को भी तुम्हें मान सम्मान देना चाहिए। और अगर वो नहीं दे रहा ना, तो उस रिश्ते में रहने का कोई भी मतलब नहीं मेरे बच्चे, वहाँ से हट जाओ। सबसे पहले तुम्हारा आत्मसम्मान है, उसके बाद में सब कुछ है मेरे बच्चे। तुम्हारी इज्जत है। अगर कोई तुम्हें इज्जत दे रहा है ना, इज्जत से अपने घर बुलाता है तो जाओ, ज़रूर जाओ। लेकिन अगर कोई नहीं बुलाता, तुम्हें कोई इज्जत नहीं दे रहा ना, तो वहाँ जाने की कोई ज़रूरत नहीं मेरे बच्चे। क्योंकि जो लोग तुम्हें बुलाना नहीं चाह रहे ना, इस वक्त वो अभी अपने घमंड में हैं, तो जाने दो उन्हें, अपने घमंड में ही जाने दो, क्योंकि वो ना अभी समझ नहीं पाएंगे। उनकी आंखों पर ना अभी घमंड का चश्मा चढ़ा हुआ है। अभी जिस मुकाम पर वो है ना, उनके मुकाम ही उन्हें घमंड पर चढ़ा रहा है। लेकिन वो नहीं जानते कि चढ़ाने वाला तो मैं हूँ। मैं जब चाहे उठा करना नीचे ज़मीन पर भी फेंक सकता हूँ। तो तुम चिंता मत करो, वो भी दिन तुम्हें दिखा दूँगा कि जब वो तुमसे नीचे होंगे और तुम उनके बहुत ऊपर होगे। हाँ, मैं ही था जो उन्हें तरक्की तक पहुँचाया और मैं ही होऊँगा जो तुम्हें उनसे भी आगे, बहुत आगे तरक्की पर पहुंचाऊँगा। मेरे बच्चे, तुम देखते जाना। ज़िंदगी जैसे तुम सोचते हो ना, वैसी नहीं है मेरे बच्चे। सब कुछ मेरे हाथ में है। एक पल में मैं कुछ भी कर सकता हूँ, कैसा भी कुछ भी पलट सकता हूँ। सब कुछ मेरे हाथ में है, सब कुछ। ध्यान रखना इस चीज़ का। तुम्हारे पास वो खजाना है जो उनके पास नहीं है मेरे बच्चे। तुम्हारे पास मैं हूँ, तुम्हारे साथ ब्रह्मांड नायक है। तुम मुझसे कहोगे ना, एक चीज़ भी कहोगे ना, तो वो चीज़ पूरी होगी, ज़रूर होगी मेरे बच्चे। उनके पास मैं नहीं, उनके पास सिर्फ और सिर्फ धन है। और धन भी ना एक समय बाद मेरे बच्चे अच्छा नहीं लगता। एक समय बाद सुकून ही अच्छा लगता है, अपने ही अच्छे लगते हैं। और वो जिस घमंड में है ना, ना उनके पास में उनके अपने होंगे और ना सुकून होगा। जब उन्हें ज़रूरत होगी ना अपनेपन की, जब उन्हें ज़रूरत होगी कि हाँ उनके पास कोई होना चाहिए, उन्हें अकेलापन खलेगा, तब उन्हें समझ में आएगी, तब उन्हें रिश्तों की अहमियत होगी। अभी उन्हें समझ में नहीं आएगा क्योंकि अभी वो चूर चूर हैं अपने घमंड में। तो जाने दो, जाने दो अपने घमंड में। मैं तुम्हारी सेवा से मेरे बच्चे, मैं बहुत प्रसन्न हूँ। तुम जिस तरीके से मेरी सेवा करते हो ना, मुझे बहुत बहुत अच्छा लगता है मेरे बच्चे। ऐसे तो दुनिया में मेरे बहुत सारे बच्चे हैं जो पूजा पाठ करते हैं, सेवा करते हैं, लेकिन तुम्हारी सेवा करने का ढंग ही कुछ अलग है मेरे बच्चे। तुम जिस तरीके से मेरी सेवा करते हो, मेरा नाम जाप करते हो, वो सच्चे दिल से करते हो। तुम ये नहीं देखते कि तुम कहाँ पर हो, कहाँ नहीं हो, तुम्हारे पास क्या सामग्री है, नहीं है, लेकिन तुम दिल से मुझे पुकारते हो और वही सच्ची भक्ति मुझे चाहिए मेरे बच्चे। अगर तुम रास्ते में किसी को भूखा देखते हो तो तुम तुरंत ही खाना खिलाते हो। किसी जीव जंतु को देखते हो ना तो अपना ही डब्बा निकाल कर उसके आगे रख देते हो। इतने प्यारे हो ना तुम कि क्या कहूँ तुम्हारे बारे में। और सुनो, तुम्हारा अधिकार तुम्हें ज़रूर मिलेगा मेरे बच्चे, चिंता मत करना। तुम्हारा अधिकार तुम्हारा ही है, तुम्हारा हक तुम्हारा ही है। कोई चाहे कुछ भी कर ले, तुम्हारा हक कोई छीन नहीं सकता मेरे होते हुए। तुम बिल्कुल चिंता मत करना, तुम बस अपने कर्म करो, तुम्हारा हक तुम्हें ही मिलेगा। बिल्कुल चिंता मत करना, तुम्हारा साईं तुम्हारे साथ हमेशा है मेरे बच्चे। और सुनो, तुमने जो हाथों पर मेहंदी लगवाई है ना, वो बहुत बहुत सुंदर है मेरे बच्चे। और तुमने ना मेरे हाथों पर भी थोड़ी सी मेहंदी लगाई थी, क्योंकि तुम्हें लगा कि तुम्हारे बाबा को भी मेहंदी लगानी चाहिए, और तुमने ये शरारत मेरे साथ में भी करी है ना।
खुश रहो। आज का रात्रि साई संदेश समाप्त हुआ।